वीडियो को एंड तक जरूर देखें क्योंकि एंड में कुछ सस्पेंस है। ये है Venice, इतिहास के सबसे महत्वपूर्ण बिजनेस सेंटर्स में से एक। Italy me basa hua Venice एक ऐसा शहर है जहां सिर्फ एक ही रोड है और एक जगह से दूसरी जगह पहुंचने के लिए बोट का इस्तेमाल किया जाता है। ये दुनिया के सबसे सुंदर शहरों में से एक है। Venice को हम फैशन हब के नाम से भी जानते हैं क्योंकि यहाँ पुरुषों, महिलाओं एवं बच्चों के सबसे बेहतरीन कपड़े बनते हैं। ये है Venice में बसी कुछ factories जहां मजदूर दुनिया के सबसे शानदार कपड़े बनाते हैं। यह कपड़े की क्वालिटी इतनी अच्छी होती है कि यह हंड्रेड परसेंट एक्सपोर्ट होता है। सभी factories लगभग एक जैसी ही है, machines एक जैसी, machines चलाने का तरीका एक जैसा, factory दिखने में एक जैसी, employees rules एक जैसे, वगैरह वगैरह। इसलिए यहाँ पर मजदूरों का एक factory में टिकना बहुत ही मुश्किल है और वो बहुत ही आसानी से कोई दूसरी factory में काम करने चले जाते हैं। अब तक अगर आपको कहानी पसंद आई है तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। दूसरी factories के मालिक मजदूरों को बेहतर पगार पे रख लेते हैं और इसलिए मजदूर भी बहुत ही जल्द जॉब बदल देते हैं। किसी कंपनी को बड़ा ऑर्डर मिला नहीं कि समझो मजदूरों की ये खींचातानी चलती रहती है, मानो जैसे उनकी बोली लग रही हो, और मजदूर भी जॉब बदलते जरा भी नहीं हिचकिचाते। सभी factories के मालिक इस समस्या से परेशान हैं, पर वो मौका आने पर फायदा उठाना नहीं चूकते। अगर आप Venice में एक नई कपड़े बनाने की factory लगा रही हैं तो आप एक ऐसी कौन सी चीज करेंगे जिससे कि दूसरी factory वाले आसानी से आपके मजदूर ना छीन ले? हमारा उद्देश्य किसी मजदूर को नीचा दिखाना नहीं है, उनकी वजह से ही आज दुनिया इतनी खूबसूरत लगती है। दी गई सिचुएशन में आप कैसे रिएक्ट करते हैं वही इस पजल का सही जवाब है। इसीलिए कोई एक निश्चित सही जवाब नहीं है। अगर हमें आपका जवाब पसंद आया तो हम आपके नाम के साथ उसे एक नए वीडियो में बताएंगे। अगर आप ऐसी कोई सिचुएशन में कभी फंसे हैं जहां presence of mind की जरूरत थी तो कमेंट करें या ईमेल करें। अगर हमें पसंद आया तो उसमें से बेहतरीन puzzilla बनाएंगे आपके नाम के साथ। ये वीडियो अपने फ्रेंड्स एवं फैमिली के साथ शेयर करें और देखिए किसमें कितना presence of mind है।